leave your comfort zone, मैं इसके completely against नहीं हूँ, जो मैं भी आपसे बताना चाह रहा हूँ, आपको ऐसे लगेगा, कि मैं उसके, वो theory के completely against हूँ, वो process के, completely against हूँ, to leave your comfort zone, यह कभी काफी बार आप motivation में सुनते होगे, कोई motivational speaker से सुनते होगे, लेकिन यह आपसे कहना चाह रहा हूँ, कि आप कोई एक process regularly करते हो, और उसकी वज़े से आपका progress हो रहा है, आपको अच्छा output आ रहा है, तो आप उस process में dominate कर रहा है, आप उस process में, बोल सकते हैं, आप comfortable हो, और अब आपको उस process में, regularly करने में, progress मिल रहा है, output मिल रहा है, तो just for the sake of, leave your comfort zone, कि आपने वो process छोड़ देना चाहिए, change कर देना चाहिए, क्या लगता है आपको, मेरे खयाल से आपने continue रखना चाहिए वो ही process, और growth करते रहना चाहिए, मैं example मी ले सकता हूँ, कुछ athletes के बारे में, जिससे prove होता है, कि वो athletes उनके comfort zone में रहकर खेलते हैं, और फिर output अच्छा आता है, और वो progress करते है, लेकिन उन athletes के बारे में discuss कियें बिना, आप खुद एक बार ट्राइ करके देखो, आपका जो output आ रहा है, एक regular process से, उसका आपने change करना चाहिए, क्या, answer मेरा है, नहीं, तो ऐसे ही important career और life lessons के लिए चैनल को subscribe कर वीडियो को like share कर आता है, और life lessons के लिए बतिए सन्देटानτε करा चाहिए.